श्री गंगालगर की जुबिन अस्पताल में बच्चे की मौत पर हंगामा हो गया आक्रोशित लोगों ने अस्पताल को घेर कर जम कर नारिबाजी दोरान की और डॉक्टर दर्शन आहुजा पर इलाज में लापरवाही बरतने का आरोप लगाया मौतक बच्चे के पिता का आरोप है कि अस्पताल में एप रशिक्षित लोगों को नौकरी पर रखा गया है उनका बच्चा सुभा तक ठीका लेकिन नर्स के इंजेक्शन देने के बाद से ही उसकी हालत बिगड़ गए और उसकी मौत हो गई यही नहीं उन्हें बिना बताए बच्चे को आई सीओ में भी भरती कर लिया गया वहीं भारे हंगामी को देखते हुए पुलिस प्रशासन तैनात रहा